हेलो एवरीवन, स्वागत है फिर से आपका Even Classes में। हमने Trigonometry का eight point one exercise continue किया था, उसमें क्वेश्चन नंबर सिक्स तक कंप्लीट किया था। अब आगे बढ़ने की बारी है क्वेश्चन नंबर सेवन से। सेवन में पढ़िए हमारे पास क्या है क्वेश्चन कह रहा है इस बार क्या है, if cot A की वैल्यू, कॉट थीटा की वैल्यू सेवन बाई एट है, then evaluate one plus sine theta, one minus sine theta upon में वन प्लस कॉस थीटा और one minus sine cos theta. इसकी वैल्यू इवेल्युएट करनी है। किसकी? क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारे पास। हमारे पास क्वेश्चन में क्या गिवन है, कॉट थीटा की वैल्यू गिवन। कॉट थीटा की वैल्यू क्या है, सेवन अपॉन एट। हमें फाइंड क्या करना है पहले वो देखिए। हमें फाइंड क्या करना है, one plus sine theta multiply में क्या है वन माइनस साइन थीटा, दूसरे ब्रैकेट में नीचे क्या है वन प्लस कॉस थीटा और वन माइनस साइन थीटा। इसकी वैल्यू फाइंड करनी है, सॉरी कॉस थीटा, इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। और ये कैसे निकल सकता है, जैसे पहले हमने क्वेश्चन में क्या किया था कि जो गिवन वैल्यू होती थी उसे एक राइट एंगल ट्रायंगल से बाकी साइड निकाल के हम क्या करते थे, जो वैल्यू यूज है उसकी वैल्यू फाइंड करते थे। इसी तरह इसमें साइन आया है तो साइन की वैल्यू कैसे आएगी, ट्रायंगल फॉर्म करके। और दूसरी वैल्यू क्या फाइंड करनी है, cos square theta, cot square theta. Cot square theta की वैल्यू तो आराम से कॉट थीटा है तो इसी के वैल्यू का स्क्वायर कर देंगे तो ये आ जाएगा। लेकिन इसमें साइन थीटा का यूज हुआ है तो साइन थीटा का यूज हुआ है तो साइन थीटा फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाएंगे। राइट एंगल ट्रायंगल वही जैसे हम पिछले क्वेश्चन में करते थे, राइट एंगल, और कहीं पे भी एंगल क्या होगा, इस बार एंगल थीटा यूज हुआ है तो एंगल थीटा यूज होगा। और कोई भी ट्रायंगल, इसका नाम दे देते हैं ए बी सी, ये कोई सा भी ट्रायंगल है। अब यहाँ पे क्या होता है, कॉट की वैल्यू क्या होती है, याद करना हमने सिखाया था, परपेंडिकुलर बेस, फिर परपेंडिकुलर, फिर हाइपोटेनस, हाइपोटेनस और फिर क्या होता है बेस। कॉट क्या होता है, टेन का अपोजिट होता है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर है तो base upon sorry perpendicular upon base, तो बेस अपॉन परपेंडिकुलर। मतलब अगर ये वैल्यू दी गई है तो ऊपर वाली वैल्यू क्या है, बेस है, और नीचे वाली परपेंडिकुलर, मतलब बेस की वैल्यू सेवन है। अब थीटा यहाँ पे बन रहा है, थीटा यहाँ पे बन रहा है, इसकी वैल्यू क्या होगी सेवन। और परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर जो थीटा और ये क्या है हाइपोटेनस, नाइन्टी के सामने वाली हमेशा क्या होती है हाइपोटेनस। अगर ये हाइपोटेनस है तो जो बचा परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर की वैल्यू हमारे पास क्या है एट है।
अब क्या करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम का यूज करके जो बाकी साइड बची है वो साइड निकाल लेंगे, फिर उसके बाद जो जो टर्म यूज हुआ है उसकी वैल्यू फाइंड करेंगे। तो पहले क्या करते हैं, इसमें इस ट्रायंगल में क्या करते हैं, पाइथागोरस थ्योरम यूज करते हैं। पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है, सॉल्यूशन यहाँ से स्टार्ट होगा। क्या पाइथागोरस थ्योरम हमारे पास क्या होती है, बड़ी वाली साइड, बड़ी वाली साइड क्या है, ए सी, ए सी का स्क्वायर हम बोल सकते हैं हाइपोटेनस का स्क्वायर, परपेंडिकुलर का square, B C square plus A C A B square के इक्वल होगा। ए सी की वैल्यू क्या है फाइंड करनी है, A C square plus B C की वैल्यू क्या है सेवन, सेवन का स्क्वायर प्लस ए बी की वैल्यू क्या है एट, एट का स्क्वायर, सेवन का square forty nine plus eight का स्क्वायर सिक्सटी फोर। अब इन दोनों को ऐड करेंगे तो ए सी स्क्वायर की वैल्यू क्या आएगी, nine four thirteen, one carry six और four ten, one hundred thirteen. A C की वैल्यू, अब स्क्वायर इधर से हटता है तो इधर क्या आ जाता है, रूट आ जाता है, रूट वन हंड्रेड थर्टीन। ये ए सी की वैल्यू आ गई। अब ए सी की वैल्यू हमारे पास क्या आ चुकी है, वन हंड्रेड थर्टीन रूट में। अब क्या हुआ, हमें क्या वैल्यू यूज करना है, फाइंड क्या करना है, यहाँ पे साइन यूज हो रहा है कॉस, तो साइन की वैल्यू फाइंड करते हैं और कॉस की, साइन थीटा, साइन थीटा की वैल्यू क्या होती है, Perpendicular upon hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse. Perpendicular क्या है हमारे पास, परपेंडिकुलर थीटा के लिए परपेंडिकुलर क्या है, A B, A B perpendicular upon hypotenuse क्या है, हाइपोटेनस कभी नहीं चेंज होता, ए सी। ए बी की वैल्यू क्या है हमारे पास, एट, एट अपॉन में root one one three. Sine की वैल्यू फाइंड हो चुका है, अब कॉस भी यूज हुआ है तो कॉस भी फाइंड कर लेते हैं। कॉस क्या होता है, base upon hypotenuse, base upon hypotenuse. Base क्या है हमारे पास, बेस ये थीटा एंगल इस साइड पे बना तो बेस ये है, बेस क्या है बी सी अपॉन में हाइपोटेनस, हाइपोटेनस कभी नहीं चेंज होता, A C, B C A B C की वैल्यू क्या है सेवन अपॉन में वन वन थ्री। अब हमें जो फाइंड करना है उसको लिखते हैं। हमें फाइंड क्या करना था, हमें फाइंड क्या करना था, one plus sine theta into में क्या है वन माइनस साइन थीटा, और नीचे क्या है वन प्लस कॉस थीटा और one minus sine cos theta. एक बार वही चीज प्लस में है, एक बार माइनस में। अब एक फॉर्मूला यूज होता है, फॉर्मूला बहुत फेमस फॉर्मूला है, हमने पढ़ा होगा, A square minus B square. इसका फॉर्मूला क्या होता है, एक बार ए प्लस बी और एक बार ए माइनस बी। अगर एक बार कोई चीज़ प्लस में है एक बार माइनस में, तो वो क्या हो जाती है a square minus b square. यहीं पे सेम चीज़ दिखा लिखा है ए प्लस बी और ए माइनस बी। ए की जगह क्या है वन, ए की जगह वन और बी की जगह क्या है sine theta. A plus B और ए माइनस बी फॉर्मूले से क्या हो जाएगा a square minus b square, a square minus b square. अब a square minus b square रखेंगे, ए स्क्वायर मतलब वन का square, one square minus sine theta का स्क्वायर बी स्क्वायर हो जाएगा, बी का स्क्वायर। अब नीचे भी सेम वैसा ही दिख रहा है, a plus b a minus b. इस बार ए की जगह वन है और बी की जगह क्या है कॉस थीटा, तो a square minus cos theta का स्क्वायर हो जाएगा। अब इसका स्क्वायर करते हैं, वन का स्क्वायर वन ही रहेगा, साइन थीटा का square sine square theta upon में क्या हो जाएगा वन माइनस कॉस थीटा का स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा। अब जो वैल्यू फाइंड किया है वो पुट कर देते हैं। साइन थीटा की वैल्यू क्या फाइंड किया है eight upon one one three root में और seven upon one one three. अब इसको पुट करते हैं वन माइनस, अब साइन थीटा की वैल्यू क्या है एट अपॉन रूट में वन हंड्रेड थर्टीन का स्क्वायर माइनस क्या है नीचे one minus cos theta, cos theta की वैल्यू क्या है सेवन अपॉन रूट में वन वन थ्री का स्क्वायर। अब स्क्वायर करेंगे, स्क्वायर करने से पता है एट का स्क्वायर एट, एट का दो बार मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा सिक्सटी फोर, अपॉन में क्या हो जाएगा। अब इस रूट में जो होता है अगर स्क्वायर करते हैं तो रूट हट जाता है, रूट हट जाएगा तो क्या हो जाएगा वन वन थ्री, क्या सिर्फ बचेगा वन वन थ्री, और नीचे क्या हो जाएगा इसका स्क्वायर वन माइनस सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन अपॉन में वन वन थ्री। अब एल सी एम लेंगे, वन वन थ्री का इधर मल्टीप्लाई होगा one one three minus sixty four upon में क्या रहेगा one one three, L C M one one three. अब इसका इधर मल्टीप्लाई होगा तो one one three minus forty nine upon one one three. अब इसको माइनस करके देखते हैं, सिक्सटी फोर से ये माइनस करेंगे, थ्री में से फोर माइनस होगा मतलब थर्टीन में से फोर माइनस होगा नाइन बचेगा, और फिर यहाँ पे टेन, टेन में से फोर माइनस होगा क्या बचेगा, टेन में से सिक्स माइनस होगा तो बचेगा फोर अपॉन में वन वन थ्री। अब नीचे क्या बचेगा, नीचे इसको माइनस करेंगे तो बचेगा सिक्सटी फोर अपॉन में वन वन थ्री। अब इससे इसको डिवाइड करना है तो नीचे वाले से नीचे वाला कैंसिल होगा और ऊपर वाले से ऊपर वाले में डिवाइड, फोर्टी नाइन से सिक्सटी फोर में डिवाइड। आंसर क्या आ जाएगा हमारे पास, आंसर आ जाएगा forty nine upon sixty four. यही आंसर है फाइनल। हमने क्या किया, स्क्वायर किया, सॉल्व किया, तो हमारे पास सिर्फ इतना फाइनल आंसर बचा forty nine upon sixty four. अब सिर्फ कॉट स्क्वायर थीटा की वैल्यू फाइंड करना है, कॉट स्क्वायर थीटा की वैल्यू फाइंड करना है, ये बहुत आसान है।
कॉट स्क्वायर थीटा की वैल्यू सिर्फ यहीं से निकल जाएगी। कॉट स्क्वायर थीटा के लिए ट्रायंगल भी बनाने की जरूरत नहीं। कॉट स्क्वायर थीटा क्या है, कॉट थीटा की वैल्यू क्या दिया गया है सेवन अपॉन एट, तो कॉट थीटा की वैल्यू क्या है सेवन अपॉन एट, स्क्वायर लगा है तो स्क्वायर कर देते हैं, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, ये हो जाएगा हमारे पास सेकंड का आंसर। इसे नोट कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट। एट में क्या कह रहा है, if three cot A की वैल्यू क्या दिया गया है फोर। हमारे पास क्वेश्चन नंबर एट में क्या है, हमारे पास है three cot A, three cot A की वैल्यू क्या है फोर। उसके बाद क्या बोला गया, चेक वेदर, क्या कह रहा है, क्या one minus tan square A upon में क्या है, अपॉन में one plus tan square A, one plus tan square A equal किसके होगा, cos square A minus sine square A के। क्या पूछ रहा है कि इस वैल्यू के लिए क्या ये इक्वल होगा कि इक्वल नहीं होगा। हमें बताना है क्या कि इस वैल्यू के लिए three cot A equal to four के लिए ये वैल्यू इक्वल आएंगी कि नहीं। हमारा काम क्या होगा कि इससे एक ट्रायंगल फॉर्म करेंगे, इससे ट्रायंगल फॉर्म करेंगे और क्या करेंगे, इसमें टेन ए की वैल्यू फाइंड करके इधर लेफ्ट साइड में लेफ्ट साइड में पुट करेंगे और राइट साइड में पुट करेंगे। अगर दोनों की वैल्यू सेम आ रहा है तो इसका मतलब ये सही है, ये हो सकता है। अगर इसकी वैल्यू इक्वल नहीं आ रही तो इसका मतलब ये गलत है। तो हमें ट्रायंगल फॉर्म करके पहले जो जो टर्म यूज हुए उनकी वैल्यू फाइंड करना है। टेन यूज हुआ है, कॉट यूज हुआ, कॉस यूज हुआ है, साइन यूज हुआ, मतलब तीन वैल्यू हमें यहाँ से फाइंड करनी पड़ेगी। कॉट का अपोजिट क्या होता है टेन, यहाँ से तो डायरेक्ट निकल जाएगा, लेकिन कॉस और साइन के लिए ट्रायंगल बनाना पड़ेगा। तो ट्रायंगल हम पहले फॉर्म करते हैं। ट्रायंगल क्या, राइट एंगल ट्रायंगल। कोई भी अगर बात होगी Triginometry में तो right angle triangle A B C, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है। इसमें क्या है, ए पे ए पे क्या बन रहा है, एंगल बन रहा है। एंगल ए की बात करना है तो ए यहाँ पे भी ले सकते हैं, यहाँ पे भी ले सकते थे। हम क्या कर रहे हैं, हमें बेस ये बना देते हैं। ये बेस बनाने के लिए अगर कॉट को सॉल्व करेंगे, कॉट ए, तो कॉट ए की वैल्यू क्या आएगी, यहाँ से देखिए कॉट ए थ्री मल्टीप्लाई में इधर जाएगा डिवाइड में, तो क्या हो जाएगा फोर अपॉन में थ्री। और कॉट क्या होता है, टेन का उल्टा, टेन क्या होता है परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, तो ये क्या हो जाएगा बेस अपॉन परपेंडिकुलर। इसका मतलब फोर क्या है, फोर बेस है। अब एंगल ए के लिए देखते हैं, एंगल ए के लिए ये साइड क्या होगी, बेस होगी, और नाइन्टी डिग्री के सामने वाली साइड ये हाइपोटेनस है और ये क्या है परपेंडिकुलर है। अब इस साइड के लिए ये बेस है, बेस की वैल्यू क्या है फोर और परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या है थ्री।
परपेंडिकुलर की वैल्यू थ्री, तो हमें हाइपोटेनस फाइंड करना होगा। उसके बाद क्या हो सकता है, सारी वैल्यू फाइंड हो सकती है। तो हम इस ट्रायंगल में, इन ट्रायंगल क्या, in triangle A B C, A B C में क्या करते हैं, पाइथागोरस थ्योरम यूज करते हैं। पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, ए सी का स्क्वायर मतलब बड़ी वाली साइड का square A B square plus B C square के इक्वल होता है। अब ए बी का स्क्वायर, ए बी क्या है, ए बी हमारे पास क्या है फोर, बेस की वैल्यू क्या थी फोर का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर मतलब थ्री का square, A C square, A C square four का स्क्वायर सिक्सटीन प्लस थ्री का स्क्वायर नाइन, सिक्सटीन और नाइन ऐड होगा ट्वेंटी फाइव। अब ए सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, स्क्वायर उधर गया रूट में, तो ए सी की वैल्यू हमारे आ जाएगी फाइव, और ए सी की वैल्यू क्या है, ये हाइपोटेनस है, इसकी वैल्यू फाइव आ चुकी है। अब क्या करेंगे, जो जो टर्म गिवन है उसकी वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। टेन क्या होता है, टेन के लिए ट्रायंगल भी नहीं देखना है, बस कॉट का अपोजिट कर देते हैं। कॉट का अपोजिट क्या होता है टेन, तो थ्री अपॉन फोर। और उसके बाद क्या यूज हुआ है, cos, cos A, cos A की वैल्यू क्या होती है, हम अगर आपको याद नहीं है तो एक साइड में एक बार लिख लीजिए, फिर उसके बाद पूरे ट्रिग्नोमेट्रिकल के क्वेश्चन हो जाएंगे। Base upon hypotenuse, base upon hypotenuse, base क्या है हमारे पास फोर, अपॉन हाइपोटेनस क्या है हमारे पास फाइव, हाइपोटेनस फाइव, कॉस निकल गया। फिर क्या यूज हुआ है साइन, साइन क्या होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, नहीं याद है तो आप देख सकते हैं, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, परपेंडिकुलर क्या है थ्री, हाइपोटेनस क्या है हमारे पास फाइव। अब सारे वैल्यू फाइंड हो चुके हैं, तो अब हमें करना क्या है, जो टर्म है उसे चेक करना है कि ये इक्वल है कि नहीं। इक्वल चेक करने के लिए पहले क्या लेते हैं, left hand side, left hand side को सॉल्व करते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में क्या लिखा है, one minus tan square A, one minus tan square A upon में one plus tan square A, इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। अब टेन ए की वैल्यू क्या है three upon four, tan A की वैल्यू पुट करते हैं वन माइनस टेन ए की वैल्यू क्या है three upon four, three upon four हो गई और स्क्वायर लगाए तो इसका स्क्वायर कर देंगे, अपॉन में क्या है वन प्लस टेन की वैल्यू फिर से थ्री अपॉन फोर का स्क्वायर। अब क्या होगा, स्क्वायर करते हैं, वन माइनस थ्री थ्री जा नाइन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, अब ये क्या हो जाएगा वन प्लस थ्री थ्री जा नाइन, फोर फोर जा सिक्सटीन। अब इसका एल सी एम देंगे, सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, सिक्सटीन में से नाइन माइनस होगा seven upon sixteen, sixteen one जा सिक्सटीन, सिक्सटीन में नाइन ऐड होगा क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन सिक्सटीन। अब हमने क्या बताया था, नीचे वाले से नीचे वाले को कैंसिल कर सकते हैं और जो बचा उसको वैसे ही लिख देंगे। एल एच एस की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव। अब आगे आर एच एस बचा है, आर एच एस को सॉल्व करके देखते हैं क्या ये भी सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव आता है या कुछ और आता है। इसकी वैल्यू क्या है, cos square A minus sine square A. और हमने क्या वैल्यू फाइंड की है, कॉस स्क्वायर ए की वैल्यू फोर अपॉन फाइव का square minus sine square A, sine की वैल्यू क्या है थ्री अपॉन फाइव का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन अपॉन में ट्वेंटी फाइव माइनस इसकी वैल्यू थ्री का square nine, nine upon twenty five, sixteen में से नाइन को माइनस करेंगे क्या बचेगा सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव। इसका मतलब क्या आ रहा है, एल एच एस की वैल्यू भी seven upon twenty five I, R H S की वैल्यू भी सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव। इसका मतलब L H S R H S के इक्वल है और जो हमारे पास स्टेटमेंट लिखी है ये इक्वल होगी किसके लिए, जब कॉट की वैल्यू क्या है फोर अपॉन थ्री है। ये था हमारे पास question number seven eight sorry. अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की तरफ। नाइन्थ में क्या कह रहा है, in a triangle A B C, एक ट्राइंगल ए बी सी आपको फॉर्म करना है, राइट एंगल कहाँ पे होना चाहिए, बी पे। और कह रहा है if tan A की वैल्यू क्या है root three by two. Ninth question में क्या है, टेन ए की वैल्यू क्या है, टेन ए की value one by root three. अब इसी के बेस पे सारी वैल्यू फाइंड करनी है। पहली वैल्यू क्या है साइन ए, फिर क्या है इंटू कॉस ए, जब कोई साइन बीच में नहीं है इसका मतलब इंटू लगा है, प्लस कॉस ए इंटू क्या है साइन सी। उसके बाद क्या फाइंड करना है, second value sine cos A into cos C plus sorry minus sine A sine C, sine A sine C. एक बार मैच कर लीजिए, सही लिखा है साइन सी। क्या है हमारे पास, sine A cos C plus cos A sine C, cos A cos C minus sine A sine C, ये हो गया हमारे पास। इसके बाद क्या करना है, टेन ए की वैल्यू दी गई है और ये सारी वैल्यू फाइंड करनी है। फर्स्ट पार्ट में ये फाइंड करना है, सेकंड में ये। अब टेन ए, एक ट्रायंगल बनाना है, राइट एंगल होना चाहिए किस पे, बी पे। राइट एंगल किस पे होना चाहिए, बी पे। बी पे राइट एंगल, तो यहाँ पे बी आना चाहिए। और उसके बाद ए और सी कहीं पे भी है, ए और सी कहीं पे भी है, एक राइट एंगल ट्रायंगल। और हमें पता है टेन क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। ये बेस की वैल्यू क्या है रूट थ्री, बेस की वैल्यू क्या है रूट थ्री। एंगल ए के लिए बात कर रहा है, टेन ए बोला है तो एंगल ए इस पे बन रहा है, तो बेस क्या है ये, और नाइन्टी डिग्री के सामने वाला बी पे क्या बन रहा है नाइन्टी डिग्री, तो ये हाइपोटेनस है और ये परपेंडिकुलर। तो एंगल ए के लिए बात कर रहा है तो ये वन क्या है परपेंडिकुलर है, तो वन क्या है परपेंडिकुलर, और बेस क्या है रूट थ्री, इसकी वैल्यू रूट थ्री। तो हमें ये वाली साइड पहले पाइथागोरस से पता करनी पड़ेगी, तब ये सारे जो जो टर्म यूज हुए हैं उनकी वैल्यू फाइंड करेंगे। पहले हमारा काम क्या है, ए सी की वैल्यू फाइंड करना है। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, ए सी का स्क्वायर ए बी का square plus B C square के इक्वल होता है। अब ए सी का स्क्वायर इसको तो फाइंड ही करना है, ए सी का स्क्वायर ए बी का स्क्वायर, ए बी स्क्वायर की वैल्यू क्या है रूट थ्री, रूट थ्री का square plus B C, B C की वैल्यू क्या है वन, तो वन का स्क्वायर। अब रूट थ्री का स्क्वायर क्या होगा थ्री प्लस वन, थ्री और वन ऐड होके क्या हो जाएंगे फोर। ए सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, स्क्वायर हटेगा इधर आएगा अंडर रूट, ए सी की वैल्यू क्या हो जाएगी टू। अब ए सी की वैल्यू टू निकाल लिया हमने। अब बाकी जो जो टर्म यूज हुए sine A cos C cos A sine C, सारी वैल्यू फाइंड कर लेते हैं कि हमें बाद में पुट करने में आसानी हो। साइन ए, पहले साइन ए निकालना है। साइन ए की वैल्यू क्या होती है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। अगर आपको नहीं याद है तो लिख लीजिए, क्योंकि पहले एक्सरसाइज में आपको अगर नहीं याद है तो काम चल सकता है, अगर दूसरे एक्सरसाइज में नहीं याद है तो दिक्कत होगी। बार बार यूज हो रहा है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। परपेंडिकुलर क्या है, साइन ए, ए ए के लिए परपेंडिकुलर यही है, परपेंडिकुलर यही है, perpendicular upon hypotenuse, hypotenuse क्या है टू, तो one by two. Sine A use हो गया। अब कॉस ए, कॉस ए की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। कॉस ए क्या होता है, base upon hypotenuse, base upon hypotenuse. Base क्या है इस बार हमारे पास, बेस ए के लिए बेस क्या है रूट थ्री ही है, अपॉन में हाइपोटेनस क्या है टू। अब ये वैल्यू फाइंड हो गई साइन ए कॉस ए। अब क्या बचा, साइन सी और कॉस सी, साइन सी और कॉस सी। साइन सी की वैल्यू वही परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, और क्या कॉस सी की वैल्यू बेस अपॉन हाइपोटेनस। लेकिन सी एंगल की बात हो रही है, एंगल सी, अब ये चेंज हो जाएगा, एंगल सी यहाँ पे बन रहा है तो इस बार बेस क्या हो जाएगा ये साइड, ये साइड क्या हो जाएगा बेस, और ये साइड क्या हो जाएगा परपेंडिकुलर। और हाइपोटेनस कभी चेंज हो ही नहीं सकती क्योंकि नब्बे डिग्री के सामने ये हमेशा रहेगी। बेस ये है तो परपेंडिकुलर क्या है इस बार रूट थ्री, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी रूट थ्री अपॉन में टू। हाइपोटेनस क्या है two, base upon hypotenuse, base की वैल्यू क्या है, बेस की वैल्यू क्या है, बेस हमारे पास इस बार वन है और हाइपोटेनस क्या है टू। अब ये वैल्यू फाइंड हो चुकी है तो अब हम सॉल्व करते हैं अपना मेन। हमारे पास क्या था sine A cos C, sine A फिर कॉस सी, उसके बाद क्या था कॉस ए sine C, ये वैल्यू। अब वैल्यू पुट करते हैं, साइन ए, साइन ए हमारे पास देखिए साइन ए की वैल्यू क्या है one by two, sine A की वैल्यू क्या है वन बाई टू। अब कोई साइन नहीं है इसके लिए, बीच में क्या है into cos C, cos C की वैल्यू यहाँ से देखिए, कॉस सी की वैल्यू क्या है one by two plus cos A, cos A की वैल्यू यहाँ पे निकाली है हमने root three by two, into में क्या हो जाएगा साइन सी, साइन सी की वैल्यू यहाँ पे देखिए रूट थ्री अपॉन में टू। अब मल्टीप्लाई करते हैं, वन का वन में मल्टीप्लाई होगा वन ही आएगा, टू टू जा फोर प्लस रूट थ्री का रूट थ्री में मल्टीप्लाई होगा थ्री, टू टू जा फोर, थ्री प्लस वन क्या होगा फोर, और फोर अपॉन फोर, फोर से फोर में डिवाइड करेंगे तो वन, इसकी वैल्यू हमें मिल चुकी है वन। अब इसे नोट कर लीजिए, फिर दूसरा पार्ट इधर ही हम करते हैं, इसकी वैल्यू हम यहाँ पे ही फाइंड कर देते हैं, हम यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन में ही यहाँ पे फाइंड कर लेते हैं। अब यहाँ पे वैल्यू पुट करते हैं। अब यहाँ पे देखिए कॉस ए, कॉस ए की वैल्यू हमने फाइंड की है रूट थ्री अपॉन में two, root three upon two. Cos C की वैल्यू, कॉस सी की वैल्यू क्या है one by two minus sine A, sine A की वैल्यू क्या है one by two into sine C, sine C की वैल्यू क्या है रूट थ्री बाई टू। अब देखिए मल्टीप्लाई करते हैं, रूट थ्री का रूट वन में रूट थ्री का वन में multiply root three, two two जा फोर माइनस इससे इसका मल्टीप्लाई सेम वही है रूट थ्री अपॉन में फोर। अब वही चीज़ प्लस में है वही चीज़ माइनस में, इससे इसको माइनस करेंगे सेम चीज़ को तो बचेगा क्या जीरो। हमारे पास पहली वैल्यू क्या थी वन, और दूसरे को सॉल्व किया, इसको सॉल्व किया तो हमारे पास वैल्यू क्या आया जीरो। ये था हमारा दोनों पार्ट, इसे नोट कर लीजिए। फिर हम बढ़ेंगे क्या क्वेश्चन नंबर टेंथ की तरफ। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ की तरफ। टेंथ में क्या कह रहा है, in triangle P Q R, P Q R एक ट्रायंगल बनाना है और राइट एंगल कहाँ पे होगा, क्यू पे होगा, और P R plus Q R की वैल्यू पच्चीस सेंटीमीटर है। हमारे पास क्या है, नोट करते चलते हैं साथ में। टेंथ टेंथ क्वेश्चन में क्या बोला है, P Q R right angle triangle है और उसमें क्या है, क्यू पे राइट एंगल है और P P R plus Q R की वैल्यू क्या है पच्चीस सेंटीमीटर, ये पच्चीस सेंटीमीटर है। और उसके बाद पी क्यू की वैल्यू, पी क्यू की वैल्यू क्या है हमारे पास फाइव सेंटीमीटर, ये फाइव सेंटीमीटर दिया गया है। Find the value of sine P, cos P और टेन पी। हमें साइन पी फाइंड करना है, कॉस पी फाइंड करना है और टेन पी फाइंड करना है, ये तीन वैल्यू फाइंड करना है। जब ट्रायंगल बन जाएगा और सारी साइड पता हो जाएगी तो हम सारी वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। हमारे पास क्या है, हमारे पास ये दिया गया है। अगर हम एक ट्राइंगल बनाते हैं पी क्यू आर, उसमें क्या हुआ, क्यू पे राइट एंगल बनना चाहिए, क्यू पे राइट एंगल मतलब यहाँ पे क्यू आना चाहिए, क्यू पे राइट एंगल, और पी क्यू कहीं पे भी हो सकता है। पी यहाँ पे ले लेते हैं और क्यू यहाँ पे हो चुका है, तो यहाँ पे बचा क्या, आर। एक पी क्यू आर ट्राइंगल है जिसमें क्यू क्या है, नाइन्टी डिग्री पे है, और उसके बाद क्या कर रहा है, पी क्यू की वैल्यू, पी क्यू की वैल्यू फाइव सेंटीमीटर है, पी क्यू ये साइड क्या है, पी क्यू ये फाइव सेंटीमीटर है, और P R plus Q R, P R plus Q R की वैल्यू है ट्वेंटी फाइव। पी आर, ये पी आर और क्यू आर इन दोनों साइड का सम क्या दिया गया है, ट्वेंटी फाइव। इसमें कोई साइड हम मान लेते हैं क्या, हम साइड खुद से मान लेते हैं, हमें नहीं पता, इन दोनों का सम दिया गया है। इसको मान लेते हैं एक्स, इसको मान लेते हैं क्या, एक्स। अगर इसको एक्स मान लेते हैं मतलब हम क्या ले ले रहे हैं, लेट, हमारे पास क्या है, लेट, हम लेट क्या कर रहे हैं, क्यू आर की वैल्यू, क्यू आर की वैल्यू एक्स एज्यूम कर लेते हैं। क्यू आर की वैल्यू क्या कर रहे हैं, एक्स एज्यूम कर रहे हैं। अब क्यू आर की वैल्यू यहाँ पे पुट करते हैं तो हमारे पास P R plus Q R की वैल्यू क्या है, ट्वेंटी फाइव। क्यू आर की वैल्यू क्या हमने मानी है, एक्स। तो पी आर की अगर वैल्यू यहाँ से फाइंड करना चाहें तो एक्स इधर प्लस में उधर जाएगा माइनस में, पी आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, ट्वेंटी फाइव माइनस एक्स। इसका मतलब पी आर की वैल्यू क्या आ गई, ट्वेंटी फाइव माइनस एक्स। अब क्या करना है, हमें x की वैल्यू भी फाइंड करनी है, तो x की वैल्यू फाइंड हो जाएगी तो सारी दोनों साइड फाइंड हो जाएगी। अब क्या करते हैं, x की वैल्यू फाइंड करने के लिए पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, बड़ी वाली साइड का स्क्वायर, मतलब पी आर का स्क्वायर प्लस क्या होगा, क्यू आर का स्क्वायर, क्यू आर का स्क्वायर प्लस क्या होगा, क्यू पी का स्क्वायर या पी क्यू का स्क्वायर। अब क्या है, पी आर की वैल्यू क्या है, पी आर की वैल्यू साइड है twenty five minus x, twenty five minus x का square plus Q R, Q R की वैल्यू क्या है हमारे पास, एक्स, ये क्यू आर एक्स का स्क्वायर प्लस पी क्यू की वैल्यू क्या है, पी क्यू की वैल्यू है फाइव, ये फाइव का स्क्वायर। अब इसका स्क्वायर करते हैं, ए, अब ये ब्रैकेट में लिखा है ए माइनस बी का whole square, A minus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला पता है, A square plus B square minus two A B. A square, A की जगह क्या है ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव का square plus B square, B का स्क्वायर मतलब एक्स का square minus two A B, two into twenty five into x, ये हो गया, ये हो गया। अब क्या करेंगे, इधर एक्स का स्क्वायर है प्लस फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। अब क्या कर सकते हैं, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, अब स्क्वायर करते हैं, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर क्या होगा, ट्वेंटी फाइव का टू बार मल्टीप्लाई होगा, सिक्स ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, प्लस Plus x square plus x square. अब क्या है, एक्स स्क्वायर इधर प्लस में है, इधर भी प्लस में, कैंसिल हो सकता है, बचेगा क्या, सिर्फ ट्वेंटी फाइव का टू में मल्टीप्लाई, तो माइनस है तो माइनस बचेगा, ट्वेंटी फाइव का टू में मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, फिफ्टी एक्स। उधर क्या है, उधर क्या है, ट्वेंटी फाइव। अब क्या करते हैं, एक्स को उधर ट्रांसफर करते हैं और ट्वेंटी फाइव को इधर लाते हैं, तो six twenty five minus twenty five equal हो जाएगा फिफ्टी एक्स के। अब ये हो गया, अब इससे इसको माइनस करेंगे क्या आएगा, सिक्स हंड्रेड। अब इससे इसको डिवाइड कर देते हैं तो क्या हो जाएगा, फिफ्टी। क्यों? क्योंकि ये सिक्स हंड्रेड है और ये फिफ्टी एक्स है, तो अब ये मल्टीप्लाई में था तो डिवाइड में आएगा, डिवाइड में आएगा तो सिक्स हंड्रेड अपॉन में फाइव, फाइव जीरो से जीरो कैंसिल, फाइव से फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा फिफ्टीन। एक्स की वैल्यू क्या आ गई है, ट्वेल्व। एक्स की वैल्यू ट्वेल्व आ गई है, तो इस साइड की वैल्यू क्या हो जाएगी, ट्वेंटी फाइव माइनस ट्वेल्व, इसकी वैल्यू हो जाएगी थर्टीन। इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, पी आर की वैल्यू थर्टीन। अब हमें फाइंड क्या करना है, साइन पी। सबसे पहले क्या था, साइन पी। साइन पी क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनस। परपेंडिकुलर क्या है हमारे पास, इस बार परपेंडिकुलर क्या है, इस एंगल के लिए ये बेस का काम करेगा, ये बेस और ये परपेंडिकुलर और ये हाइपोटेनस। तो क्या है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। परपेंडिकुलर क्या है, ट्वेल्व, ट्वेल्व अपॉन हाइपोटेनस क्या होगा, हाइपोटेनस हमारे पास क्या है, ये थर्टीन हमने फाइंड किया। साइन पी के बाद क्या फाइंड करना है, कॉस पी, फिर टेन पी। कॉस क्या होता है, बेस अपॉन में हाइपोटेनस। अब याद हो जाना चाहिए, बार बार लिखना है, आप एक बार स्टार्टिंग में लिख लीजिए या तो लर्न कर लीजिए, लर्न कर लेंगे आपका टाइम बचेगा। बेस अपॉन हाइपोटेनस, बेस क्या है फाइव, अपॉन में हाइपोटेनस क्या है हमारे पास थर्टीन। टेन क्या होता है, perpendicular upon base. Perpendicular क्या है हमारे पास, परपेंडिकुलर क्या है ट्वेल्व, और अपॉन में बेस क्या है, बेस हमारे पास क्या है फाइव। हमने तीनों वैल्यू निकाल ली, sine P, cos P, tan P. हमें क्या करना था, हमें एक वैल्यू एज्यूम करना था एक्स, और पाइथागोरस थ्योरम से उस एक्स की वैल्यू फाइंड करना था, इससे हम निकाल सकते हैं। यहाँ तक रखते हैं इस वीडियो में। अगर आपको ये समझ में आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाइएगा और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा कि वो भी फीडबैक दे सकें, और नीचे कमेंट कर दिया करिए कि क्या कमी है, क्या समझ में नहीं आया, और कोशिश किया करिए अगर कम समझ में आता है तो वीडियो को फिर से रिपीट कर लीजिए। अगले वीडियो में हम अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको ट्रू फॉल्स को पूरा ख़त्म करेंगे, क्योंकि उसमें जस्टिफिकेशन है तो उसमें जस्टिफाई भी करना पड़ेगा, तो उस सारे पार्ट को हम अगले वीडियो में करते हैं। तब तक के लिए thank you, पढ़ते रहिए और सीखते रहिए।